Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा about ads extensions. Ads extensions, ठीक है। अब देखो, आप ये जो एड देख रहे हो सबसे ऊपर, तो ये जो सबसे ऊपर ब्लू में दिख रहा है आपको, ये जो लाइन दिख रही है ब्लू में, ये वाली, ये एमबीए ऑनलाइन स्टडीज जहां पे मेरा भी कर्सर है, इसे हम कहते हैं हेडलाइन, ठीक है। उसके नीचे जो लाइन है वो है डिस्प्ले पाथ, और उसके नीचे जो लाइन है ये, ये है हमारा डिस्क्रिप्शन। अब आप ये जो चीजें देख रहे हो इसे हम कहते हैं एड एक्सटेंशंस। सिमिलरली ये देखो, ये जो चीजें आप देख रहे हो इसे हम कहते हैं एड एक्सटेंशंस। अब थोड़ा नीचे आओ, अब ये देख रहे हो इतना बड़ा दिख रहा है, ये सब जो नजर आ रहा है इसे हम कहते हैं एड एक्सटेंशंस। अब एड Extension से होता क्या है कि आपकी ads ज्यादा स्पेस घेरती हैं, ठीक है जी। आपकी ads जो हैं, अब ये देखो इस एड में और इस एड में क्या फर्क है। इस एड ने कोई Extension यूज नहीं किया और इस एड ने बड़ी सारी Extension यूज की है। तो जो आप पहली एड देख रहे हो वो देखो कितनी छोटी है, और ये जो सेकंड एड देख रहे हो ये कितनी बड़ी है। या ऐसा क्यों है? क्योंकि सेकंड एड ने क्या यूज किया हुआ है, एड एक्सटेंशंस। अब हम देखते हैं कि आप अपनी ads के लिए कैसे एक्सटेंशंस बना सकते हो, ठीक है। आप समझ गए एड Extension क्या होता है। एड Extension जो है आपकी एड को और बड़ा करने का एक तरीका है। एड Extension की हेल्प से आप अपनी एड में और ज्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा सकते हो about your offer, about your company, about your program, जिससे कि आपके ads पे क्लिक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपको हमेशा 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 एड एक्सटेंशंस यूज करनी चाहिए। तो अब हम देखते हैं कि कैसे हम एड Extension बना सकते हैं। तो मैं अपने Google Ads account में हूं और मैं campaign में जाता हूं। आप ये देख सकते हो लास्ट campaign जो हमने बनाया था, मैं इस campaign को क्लिक करता हूं। जैसे ही मैंने इस campaign को क्लिक किया, आप यहां देखो एक ऑप्शन आ रहा है ads एंड एक्सटेंशंस। क्या ऑप्शन आ रहा है? Ads and extensions. अब मैंने इस ads एंड एक्सटेंशंस को क्लिक किया, यहां पे तीन ऑप्शन है, पहली ads, दूसरी एक्सटेंशंस और तीसरा है ऑटोमेटेड एक्सटेंशंस। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं अबाउट ऑटोमेटेड एक्सटेंशंस। तो ऑटोमेटेड एक्सटेंशंस वो एक्सटेंशंस होते हैं जो google ऑटोमेटिकली आपके एड पे अप्लाई कर देता है। वो एक्सटेंशंस आपको यहां दिखेंगे। आप चाहो तो उन एक्सटेंशंस को रिमूव भी कर सकते हो, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है।
तो हम अपने मेन टॉपिक पे आ जाते हैं which is extensions, right. Extensions में मैं आया और नीचे देखो ऑप्शन आ रहा है create ad extension, create ad extension. तो मैंने क्लिक किया। अब देखो इतने टाइप के Ad Extension हैं जो मैं यूज कर सकता हूं, ठीक है। ये बड़े सारे टाइप के Ad Extensions हैं जो मैं यूज कर सकता हूं। साइट लिंक Extension है, कॉल आउट Extension है, स्ट्रक्चर्ड स्निपेट Extension है, कॉल Extension है, मैसेज Extension है, लोकेशन Extension है, अफिलिएट लोकेशन Extension है, then we have price extension, then we have app extension, then we have promotion extension, right. बड़े सारे Extension हैं। अब वन बाय वन हम देखते हैं कि ये सारे Extension क्या करते हैं और कैसे आप इन एक्सटेंशंस को लगा सकते हो, ठीक है जी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्रिएट Ad Extension. एक बार मैं स्टार्टिंग से आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहले मैं अपने Ad account पे आया, then I will go to campaigns, then I will go select the campaign and then I will go to ads and extension, then I will go to extensions, then I will scroll down and I will create ad extension. और सबसे पहले हम बनाते हैं साइट लिंक। अब एक चीज देखो, यहाँ पे बड़ी सारी Extension है। अब आप सोचोगे भैया ठीक है, मैं ना क्या काम करता हूँ, ये सारी की सारी Extension बना देता हूँ, फिर मेरी एड हो जाएगी बहुत बड़ी। बट ऐसा होता नहीं है। आप Extension तो सारी बना सकते हो, बट ये google डिसाइड करता है कि कौन सी Extension दिखानी है और कौन सी Extension नहीं दिखानी। ये google डिसाइड करता है based on your ad ranking, based on your quality score और बड़े सारे और you know, uh, inputs के बेसिस पे, उसके मशीन लर्निंग और एल्गोरिथम्स के बेसिस पे google ये डिसाइड करता है कि कौन से Extension शो होंगे और कौन से नहीं होंगे। सो Extension बना लेना इज नॉट अ गारंटी कि Extension नजर आएगा ही, बट Extension बनाना इज ऑलवेज रिकमेंडेड, क्योंकि जब भी Extension नजर आएगा आपकी एड की परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी, राइट। तो चलो जी Extension अब बना के देखते हैं। सबसे पहले हम बनाते हैं साइट लिंक Extension. तो मैंने क्लिक किया साइट लिंक Extension. अब सबसे पहले तो देखो साइट लिंक Extension होता क्या है। आप ये देख रहे हो, ये जो मेरी एड है इसके नीचे कुछ लिंक्स नजर आ रही हैं, लाइक दीज। ये इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं एक्सटेंशंस। अगर मैं इन लिंक को क्लिक करूं तो आप देखोगे पूरी वेबसाइट खुल जाएगी, खुल गई। तो इन्हीं लिंक्स को हम क्या बोलते हैं, एक्सटेंशंस, राइट। तो अब हम देखियो Extension कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले ये क्या पूछ रहा है, site link text. For example अगर यहीं से हम एग्जांपल दें तो टेक्स्ट क्या लिखा है, देखो कैट ऑनलाइन नाइट क्लासेस, ये टेक्स्ट है, ये जो आपको बाहर दिख रहा है इसे ही हम कहते हैं टेक्स्ट। तो ये मैंने लिख दिया टेक्स्ट। देन ये इसका पूछ रहा है डिस्क्रिप्शन, ठीक है, इस लाइन का ये क्या पूछ रहा है, डिस्क्रिप्शन। तो मैं लिख देता हूं Busy with your job, busy with your job, या फिर लिख देता हूं we also provide night classes. और एक और डिस्क्रिप्शन कह रहा है हमें, तो learn get night classes, just ऐसे लिख रहा हूं, कुछ अच्छी ads नहीं है, कॉपी अच्छी नहीं है। तो ये मैंने लिख दिया इसका डिस्क्रिप्शन और then final URL, right. तो यूआरएल क्या था मेरा, ये था यूआरएल, तो ये मैंने यहां से किया अपना कॉपी और यहां पे मैंने कर दिया पेस्ट अपना यूआरएल। तो ये हो गया एक लिंक। अब मेरे से पूछ रहा है दूसरा साइट लिंक, तो मैं दूसरा साइट लिंक ले लेता हूं। ये कौन सा साइट लिंक है, ये मेरा दूसरा साइट लिंक है। तो कैट यहाँ पे मैं लिख देता हूं और अब इसके डिस्क्रिप्शन, तो मैं काम करता हूं ऊपर वाला डिस्क्रिप्शन उठा के कॉपी मारता हूं, थोड़ा सा बस इसको यहाँ से ये हटा देता हूं और, और यहाँ पे वी प्रोवाइड नाइट क्लासेस, ठीक है। अब इसका फाइनल यूआरएल पूछ रहा है, तो फाइनल यूआरएल इज वो लैंडिंग पेज जहां आप यूजर को भेजना चाहते हो। तो सपोज ये मैंने किया कॉपी और ये मैंने डाल दिया यूआरएल, ठीक है। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान। और नीचे मैं और साइट लिंक Extension बना सकता हूं। तो अभी मैंने दो साइट लिंक Extension बनाए। अगेन मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूं कि आप इतने Extension बनाओगे इसका मतलब ये नहीं कि Extension ये शो होंगे ही होंगे, ये गूगल डिसाइड करता है based on multiple factors, but Extension banana is always recommended. ऐसे ही मैं और Extension लिख देता हूं, और मैं Extension लिख देता हूं, तो ये तीसरा भी लिख देते हैं इसका, cat night classes plus mocks, तो ये टेक्स्ट लिख देते हैं और, यूआरएल हम फिर से यही डाल देते हैं। ये कुछ एरर आ, अच्छा ये डिस्क्रिप्शन था, मैंने वो लिख दिया। ये फाइनल यूआरएल में लिखेंगे हम, ये कॉपी किया हमने, ये लिखा फाइनल यूआरएल, डिस्क्रिप्शन जस्ट मैं ऐसे लिख देता हूँ, राइट। ऐसे आप Extension बना सकते हो और भी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो आपके पास दो ऑप्शन है, साइट लिंक यूआरएल ऑप्शंस। तो अभी के लिए आप ये यूआरएल ऑप्शंस को छोड़ दो, ये मैं आपको एक ही लेसन में सारे ये यूआरएल ऑप्शन समझा दूंगा कैसे काम करते हैं, क्या होते हैं। अभी दूसरा ऑप्शन देखो which is advanced option, right. अब एडवांस ऑप्शन में आपके पास एक ऑप्शन है मोबाइल डिवाइस प्रेफरेंस, कि अगर आप मोबाइल को प्रेफरेंस देना चाहते हो तो आप यहाँ पे मोबाइल चूज कर सकते हो। देन आप ये भी चूज कर सकते हो कि ये Extension कब दिखना स्टार्ट हो, स्टार्ट डेट क्या हो, एंड डेट क्या हो, वो भी आप इस Extension के लिए डिसाइड कर सकते हो। प्लस डेज एंड, आप ये भी डिसाइड कर सकते हो कि किस शेड्यूल के दौरान आपको ये Extension दिखे, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा सिंपल है। अब ये Extension जो है ये हमें डेस्कटॉप और मोबाइल दोनों पे दिखाना है, हमें कहीं प्रेफरेंस नहीं देनी इसको, तो हमें मोबाइल चेक नहीं करेंगे। और अगर आपका कोई डेट वेट डालना है आपको स्टार्ट एंड का तो आप डाल सकते हो, अगेन रिकमेंडेड नहीं है। शेड्यूल भी डालने की जरूरत नहीं है जब तक आपके पास डेटा ना हो इसको बैक करने के लिए, राइट। और then हम इसको कर देंगे सेव, ठीक है। आप इसको सेव कर दोगे तो अब आपके यहाँ पे Extension बन जाएंगे। देखो ये तीन Extension आपको दिखने लग गए, राइट। तो ये तीनों Extension कौन से थे, ऐसे ही आप चाहो तो और भी बड़े सारे साइट लिंक बना सकते हो, बट अगेन जैसे मैं पहले कह चुका हूं, मैं रिपीट कर रहा हूं, दिखने की कोई गारंटी नहीं है। अब अगेन मैंने किया प्लस, अभी क्या बनाया था मैंने साइट लिंक Extension, अब मैं बनाऊंगा कॉल आउट Extension. अभी कॉल आउट Extension क्या होता है, आप देखोगे ये नीचे जो कुछ मैसेजेस नजर आ रहे हैं ना, देखो powerful and easy to use, hundred plus qualitative results, ये सब है हमारा कॉल आउट Extension. तो यहां पे मैंने किया कॉल आउट Extension. अब देखो एक चीज और देखो, यहाँ पे ऑप्शन है ऐड टू campaign. अभी ये campaign लेवल पे ऐड कर रहा हूं मैं, इस campaign में मैं चाहूं तो इसको एड ग्रुप लेवल पे भी बना सकता हूं या अकाउंट लेवल पे बना सकता हूं। अगर मैं अकाउंट लेवल पे बनाऊंगा तो ये मेरे सारे नए कैंपेन्स पे लग जाएगा। अगेन अकाउंट लेवल पे बनाना रिकमेंड नहीं करता हूं मैं, आप हमेशा या तो campaign लेवल पे बनाओ या एड ग्रुप लेवल पे बनाओ। तो हम campaign लेवल पे बनाते हैं। अब ये दो ऑप्शन दे रहा है कि नया बनाओ या एग्जिस्टिंग यूज करो, तो हम नया बनाते हैं। कॉल आउट टेक्स्ट अगेन क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट मैसेजेस हैं, जैसे ये दे रहा है ना डिस्कवर क्वालिटी रिजल्ट्स, तो यहां से हमने उठाया और यहां हमने लिख दिया discover quality results. Then call out text two है एक्सप्लोर बेस्ट इन्फो नाउ, तो ये कॉपी किया और यहाँ पे लिख दिया, हाँ ठीक है। देन कॉल आउट टेक्स्ट थ्री है हंड्रेड प्लस क्वालिटेटिव रिजल्ट्स, ठीक है, तो ये कॉल आउट टेक्स्ट थ्री हो गया। ऐसे ही आप कॉल आउट टेक्स्ट फोर लिख सकते हो, powerful and easy to use, तो ये हो गया हमारा फोर, ठीक है। अब अगेन यहाँ पे भी एडवांस, अगर आप चाहो तो आप और कॉल आउट टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, यहां से आप और ऐड कर सकते हो, ठीक है। और एडवांस ऑप्शन अगेन, क्या आप प्रेफरेंस देना चाहते हो मोबाइल को तो आप उसे चूज कर सकते हो, आप डेट, स्टार्ट डेट और एंड डेट सेलेक्ट कर सकते हो और शेड्यूल भी सेलेक्ट कर सकते हो, और देन आप इसे कर दोगे सेव। तो ये हो गया आपका call out text. Call out text is कुछ इंपॉर्टेंट मैसेजेस हैं, कुछ इंपॉर्टेंट आपकी यूएसपी कह सकते हो आप बेसिकली, जो आप अपने यूजर तक पहुंचाना चाहते हो। So that's call out text. Plus आप दोबारा प्लस करोगे तो देखो अब आ गया तीसरा option and that is structured snippet extension, ठीक है। क्या है structured snippet extension? Structured snippet extension क्या है, आप ये देख रहे हो, types, news, video, web, wiki, तो उसे हम कहते हैं स्ट्रक्चर्ड स्निपेट Extension. Google ने देखो कुछ प्री डिफाइंड फॉर्मेट्स बनाए हुए हैं जैसे आप इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा सकते हो। फॉर एग्जांपल सपोज करो जैसे ये क्या है, कैट कोचिंग हम दे रहे हैं, है ना, तो देखो यहाँ पे कोर्सेस है, ऑप्शन है देखो यहाँ पे कोर्सेस का, राइट। तो मैं अगर इन कोर्सेज को क्लिक करूं तो मेरे पास क्या-क्या कोर्सेस हैं वो मैं यहाँ प्रोवाइड करा सकता हूं। For example 100 days CAT course, ठीक है, और यहाँ पे मैंने लिख दिया 3 मंथ कैट कोर्स, और यहाँ पे मैंने लिख दिया क्लासरूम कैट कोचिंग, राइट। तो आप ऐसे और ज्यादा इंफॉर्मेशन अपने बारे में प्रोवाइड करा सकते हो। अब सपोज करो आपका है, आपका है ट्रेवल साइट, देन उस केस में आप बता सकते हो डेस्टिनेशंस कि आपकी कंपनी कहां कहां भेजती है लोगों को, ठीक है। आप देख सकते हो बाय डिफॉल्ट गूगल क्या बता रहा है, पेरिस, बर्लिन, लंदन। आप कहां कहां भेजते हो, सपोज आप भेजते हो न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड आप भेजते हो ऑस्ट्रेलिया, आप भेजते हो कनाडा, और आप इसे फिर सेव कर दोगे, है ना। बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा आसान। सिमिलरली सपोज आपका इंश्योरेंस का काम है तो देन आप ले लो इंश्योरेंस कवरेज और यहाँ पे आप इंश्योरेंस कवरेज लिख दो, ठीक है। जो भी आपके ऑप्शन होते हैं इंश्योरेंस में, again I am not that aware, तो जो भी है आप यहाँ पे प्रोवाइड करा सकते हो। ब्रांड्स, अगर आप कपड़े बेचते हो देन आप वो भी प्रोवाइड करा सकते हो कि से, से मैं करता हूं कि भैया नाइकी, देन हो गया से लिवाइस, है ना, देन, uh, एडिडास, तो जो भी है, जो भी आप बेचते हो आप वहां पे और इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हो और इसको आप सेव कर सकते हो। एडवांस ऑप्शन में सेम आपको अगेन वही चीजें दिखेंगी, तो आप यहां से Extension बना सकते हो। प्लस अगर मैं करूं वापस तो अब आएगा देखो कॉल Extension। कॉल Extension में क्या होगा, आपका फोन नंबर दिखेगा जिसे क्लिक करके लोग क्या कर सकते हैं, आपको फोन, ठीक है। तो मैंने किया कॉल Extension ऐड, अगेन ये भी मैं campaign लेवल पे कर रहा हूं और, आ, कंट्री में मैंने डाल दिया अपना इंडिया और देन मैंने डाल दिया यहाँ पे अपना फोन नंबर, ठीक है, मैंने फोन नंबर डाल दिया और कॉल रिपोर्टिंग ऑन है, ठीक है, कन्वर्जन एक्शन है तो ठीक है, कॉल्स फ्रॉम ads यहाँ पे आप ले लो। और ये पूछ रहा है कि क्या जो ये कॉल Extension है क्या इसके लिए आपको बिड बढ़ानी है। ये बिड इंक्रीज का मैं आपको कि-, एक नेक्स्ट लेसन में समझाऊंगा, किसी और लेसन में समझाऊंगा, अभी आपको ये समझ नहीं आएगा। तो अभी ये होगा क्या, लोग यहां से क्लिक करके डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, राइट। और इसे मैं कर देता हूं सेव। देखो नंबर सही नहीं बता रहा, तो अब इसे सेव करते हैं, बन गया कॉल Extension. अब सीधे लोग वहां से क्लिक करेंगे और आपको कॉल कर सकते हैं। अब वापस जाओ प्लस में, तो अब देखो क्या है, मैसेज Extension. मैसेज Extension में क्या होगा, लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करके जैसे ही वो यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐसा देखो कुछ लिखा हुआ आ जाएगा और यहां से वो आपको मैसेज भेज सकते हैं, राइट। तो अगेन मैसेज Extension में भी आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करना है, ठीक है। Then आपको क्या करना है, अपना फोन नंबर लिखना है, ठीक है। Then आपके बिजनेस का नाम लिखना है, तो सपोज मैंने लिख दिया think and thrive. Then extension का टेस्ट लिख, टेक्स्ट लिखना है, मतलब लोगों को क्या टेक्स्ट दिखे। जैसे अभी क्या दिख रहा है लोगों को, send us a text for more information. तो यहां पे मैं लिख देता हूं want to know more messages, click here to message, click here to click to text लिख देता हूं, राइट। अब लोगों को ये दिखेगा, यहां से जैसे वो क्लिक करेंगे तो उन्हें ये दिखेगा I would like to know more, ये I would like to know more. आप इसे चाहो तो अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। तो सपोज मैं इसे लिख देता हूं yes I want to enroll in a Google Ads course, please share more info. अब होगा क्या, लोग ऐड दिखे, ऐड देखेंगे, उन्हें ये दिखेगा। जैसे ही वो इस पे क्लिक करेंगे उनके फोन पे मैसेज वाला पॉपअप खुलेगा, ये दिखेगा और उन्हें वहां पे मैसेज भेजने का ऑप्शन होगा जिसे क्लिक करके वो मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। अब ये देखो मैसेज रिपोर्टिंग ऑफ है तो यहां से उसको टर्न ऑन कर दो और एडवांस ऑप्शन में जाके सेम अगेन वही चीजें देखो, स्टार्ट डेट एंड डेट, तो इसे सिंपल यहां से कर दोगे सेव। अब यहां पे एक काम आप कर सकते थे जो हमने नहीं किया था, और वो काम क्या था, यहां पे हम टाइमिंग वाला ऑप्शन कर सकते थे सेट, जो उसमें टाइमिंग का शेड्यूल का टाइमिंग आ रहा था ना, वो वाला हम यहाँ पे सेट कर सकते थे। अब प्लस में जाओ, अब देखो अगला ऑप्शन क्या है। अभी तक हम क्या कर चुके हैं, site link extension. Site link extension क्या करता है, नीचे कुछ लिंक्स आएंगे जिसे क्लिक करके लोग आपके पेज पे जा सकते हैं। दूसरा है call out extension. Call out extension में लोग क्या करते हैं, तो कॉल आउट Extension में आप लोगों को और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा सकते हो अबाउट your, uh, products, आपकी यूएसपी क्या है वो आप उन्हें प्रोवाइड कर सकते हो। अगली चीज क्या है, structured snippet extension. Structured snippet extension में क्या होता है, तो स्ट्रक्चर्ड स्निपेट Extension में गूगल ने कुछ प्री डिफाइंड फॉर्मेट्स दिए हैं, जैसे कि शोरूम हो गया, जैसे कि टाइप्स हो गया, जैसे कि कोर्सेस हो गया।
अलग-अलग इंडस्ट्री के लिए, आप वो सेलेक्ट करके अपने बारे में और ज्यादा इंफॉर्मेशन दे सकते हो। अगला Extension क्या था, कॉल Extension. कॉल Extension में क्या होता है, आप अपना फोन नंबर दे सकते हो, लोग आपको डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। अगला Extension क्या है, मैसेज Extension. वहां पे क्या है, एक बटन आएगा, उसे क्लिक करके लोग आपको मैसेज भेज सकते हैं। अगली चीज क्या है, लोकेशन Extension. लोकेशन Extension में क्या होगा, लोकेशन Extension में ऐड के नीचे आपका एड्रेस दिखेगा, लोग वहां से जाके आपके पास विजिट कर सकते हैं। अब लोकेशन Extension ऐड करने के लिए ये जरूरी है कि आपका Google my business account बना हो, राइट। तो अगर आपका Google my business account बना होगा तो वो एड्रेस आपका यहीं दिख जाएगा। जिस आईडी से भी आपने Google my business account बनाया होगा, देखो यहाँ पे आईडी सेलेक्ट है मेरी, तो यहाँ पे आपके एड्रेस दिख जाएंगे और जस्ट आपको कंटिन्यू करना है और ये वाला Extension आप इजीली यूज कर सकते हो। मेरा इस ad account से Google my ad Google my business account बना नहीं है, इसलिए वो ऑप्शन मेरे पास यहाँ पे आ नहीं रहा है, ठीक है। अगर आप इसी आईडी से Google my business बनाओगे तो यहाँ पे आपको एड्रेस दिख जाएगा, आपको जस्ट वो सेलेक्ट करना है एंड then continue करना है, आपका लोकेशन Extension बन जाएगा। बहुत ही ज्यादा ईजी है। अब चलते हैं अगले Extension पे, एंड अगला Extension क्या है, अफिलिएट लोकेशन Extension. अब देखो ये जो अफिलिएट लोकेशन Extension है ये इंडिया के अंदर लगता नहीं है। अगर मैं यहाँ पे इंडिया करूं तो आप देखोगे कि India as a option available नहीं है, मतलब मैं इंडिया में इसको यूज नहीं कर सकता। देखो Australia, Germany, Brazil, Japan, Netherland, Italy, Switzerland, Norway, Belgium, Austria मैं कर नहीं सकता यूज, तो इसको हम छोड़ ही देते हैं लोकेशन, अफिलिएट लोकेशन Extension को। Then आता है प्राइस Extension, ठीक है। प्राइस Extension में क्या होता है, आप लोगों को अपने प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में बता सकते हो। फॉर एग्जाम्पल हम अगर ये करियर लॉन्चर का एग्जाम्पल लें, ये अलग-अलग कोचिंग्स कराते हैं, तो यहाँ पे देखो इन्होंने क्या किया, हम गए क्रिएट न्यू लैंग्वेज इंग्लिश और ब्रांड, ब्रांड की जगह देखो और क्या क्या ऑप्शन है, event, location, neighbourhood, service category, services, right. तो सपोज करो एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं, सपोज हमें नाइकी और हम बेचते हैं जूते, राइट, नाइकी नहीं, सपोज करो हमें फ्लिपकार्ट और हम मल्टीपल टाइप के जूते बेचते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया ब्रांड्स, राइट। आप देखो कि आपके बिजनेस के लिए कौन सी चीज सूटेबल है। अगर आप कंसल्टिंग में हो तो आप सर्विसेज ले सकते हो, राइट। तो सपोज मैंने लिया ब्रांड्स और then मैंने करेंसी में लिया आईएनआर और यहाँ पे प्राइस क्वालिफायर, ये पूछ रहा है क्या कुछ प्राइस रेंज है। फॉर एग्जाम्पल ये थोड़ा समझने के लिए हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं पहले, और यहाँ पे हेडर हम लिखते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे नाइकी शूज, राइट, और रुपीज मैं लिख देता हूं 3000, यूनिट्स नो यूनिट्स, राइट। अब क्वालिफायर में लिख दो फ्रॉम। अब इसका मतलब है नाई, देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, Nike shoes from 3000 rupees, समझ गए? अब ये होगा नाइकी शूज, अगर मैं कर देता हूं अप टू, तो ये हो गया नाइकी शूज अप टू तीन हजार, राइट। तो मैं कर देता हूं फ्रॉम, और इसको थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर सकते हो, buy brand new Nike shoes, और यहां पे आप क्या डाल दोगे, जहां पे भी आपके नाइकी शूज हैं उसका यूआरएल, राइट। तो सपोज ये मेरा यूआरएल है, जो जो मेरा जूता है वो इसी यूआरएल पे है, यहाँ पे मैंने डाल दिया यूआरएल। मोबाइल के लिए आपने अलग यूआरएल बनाया है तो आप वो यहाँ पे डाल सकते हो, राइट। ऐसे ही देखो एक और हम बना सकते हैं, राइट। तो सपोज अगेन सेम आप बना सकते हो, एडिडास शूज और फ्रॉम चार हजार नो यूनिट्स, और इसके डिस्क्रिप्शन लिख दो एडिडास शूज, और अपने एडिडास शूज का यहाँ पे यूआरएल डाल दोगे। तो यहाँ पे मैंने कॉपी किया, यहाँ पे यूआरएल डाला, मोबाइल के लिए यूआरएल है तो वो अलग से डाल दोगे, राइट। सिमिलरली आप ऐसे ही और Extension ऐड कर सकते हो, जो भी आपका ब्रांड है और जो भी प्राइस क्वालिफायर है वो आप यहाँ पे डाल के अपना यूआरएल बना सकते हो। यूआरएल ऑप्शन अभी छोड़ते हैं, एडवांस ऑप्शन आपको पता ही है, वही सेम चीजें जो हम देखते आए हैं, और देन आपको कर देना है सेव। देखो अभी सेव क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि मुझे एटलीस्ट थ्री Extension ऐड करने हैं, मैंने किए हैं दो, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूं कैंसिल। अब मैं करता हूं अगेन क्रिएट Ad Extension, और प्राइस के बाद है ऐप Extension. ऐप Extension क्या है, अगर आपका कोई ऐप है तो वो ऐप आपके ऐड के नीचे दिखेगा, ठीक है। तो सपोज मेरा ऐप है एंड्रॉइड पे, और यहाँ पे सपोज फ्लिपकार्ट मेरा ऐप है, तो यहाँ पे जस्ट मैंने फ्लिपकार्ट सर्च किया। अब देखो यहाँ पे दिख रहा है डाउनलोड करने का ऑप्शन। अगर आप टैबलेट एक्सक्लूड करना चाहते हो तो यहाँ से एक्सक्लूड कर सकते हो, नहीं तो आप ऐसे ही छोड़ दो। और एडवांस ऑप्शन में वही सेम चीज है, और इसको आप कर दो सेव, ठीक है। तो देखो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी है, आप ऐसे कर सकते हो। प्लस करो दोबारा, अगली चीज आपको दिखेगी प्रमोशन Extension. अगर आप कोई डिस्काउंट वगैरह प्रोवाइड कराना चाहते हो तो आप वो कर सकते हो। देखो अभी मैंने किया क्रिएट न्यू, अब ये पूछ रहा है कि भाई क्या कोई ओकेजन है जिसके ऊपर ये आप डिस्काउंट देना चाहते हो। बड़े सारे ओकेजन्स हैं, आप किसी ओकेजन पे देना चाहते हो तो आप ये ले सकते हो। जैसे अभी दिवाली थी तो मैं यहाँ पे ले लेता दिवाली, और करेंसी है आईएनआर, ठीक है। और कितना डिस्काउंट आप दे रहे हो, तो अगर आप सौ रुपए का डिस्काउंट दे रहे हो तो यहाँ पे लिख दो सौ रुपए। अगर आप दस परसेंट डिस्काउंट दे रहे हो तो लिख लो परसेंट डिस्काउंट, और यहाँ पे लिख दो दस परसेंट। अगर आप अप टू परसेंट दे रहे हो तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे Up to 50% discount Diwali की, है ना। और अगेन यहाँ पे आइटम का नाम लिख दो, से मैं लिख दे रहा हूँ शूज, और यहाँ पे यूआरएल डाल दो जहाँ पे ये जूते हैं आपके। तो सपोज ये है यूआरएल मेरा, तो ये मैंने डाल दिया यूआरएल। और प्रमोशन डिटेल्स और कुछ डिटेल आप देना चाहते हो ऑन ऑर्डर्स ओवर, सपोज करो आपके ये डिस्काउंट तभी मिलेगा जब 5000 से ज्यादा के ऊपर के ऑर्डर होंगे, तो आप वो ले सकते हो। अगर आप कोई प्रोमो कोड देना चाहते हो से ए बी सी वन, तो आप वो प्रोमो कोड दे सकते हो, या फिर नन, कुछ भी नहीं, ठीक है। और प्रमोशन कोड अगर आप डेट वेट है तो आप वो ले सकते हो, फिर आप एडवांस ऑप्शन ले सकते हो, मोबाइल पे प्रेफरेंस देना चाहते हो तो मोबाइल पे दे सकते हो और सेव कर सकते हो। अभी मैंने सेव नहीं किया है, ठीक है। तो ये बड़े सारे Extension है जो कि आप यूज कर सकते हो। अब मुद्दा यह है कि कौन-कौन सा Extension है जो आपको यूज करना ही करना है। तो site link extension is kind of mandatory, then call out extension भी आपको यूज करना ही करना है। अगर आप लोगों से कॉल करवाना चाहते हो अपने बिजनेस को, then call Extension use कर सकते हो। मैसेज Extension अगेन मैं रेकमेंड नहीं करता बहुत, क्योंकि लोग कहते हैं कि गलती से हो गया ये वो। तो ये Extensions हैं, site link number one, then दूसरा number two is call out, then अगर आप कॉल करवाना चाहते हो then you can go for call extension, ठीक है। आप ये Extensions अपने बिजनेस के लिए यूज कर सकते हो। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी। स्टार्ट जब आप करो तो साइट लिंक और कॉल आउट से स्टार्ट करो, कॉल, कॉल आउट से स्टार्ट करो, धीरे धीरे आप कॉल और बाकी Extensions भी यूज कर सकते हो, ठीक है जी। सो मेक श्योर कि आप आज एक प्रैक्टिस कर रहे हो ये सारे Extensions बनाने की। और इन Extensions में जो ये हमारा ऑप्शन था साइट लिंक यूआरएल, ये ads के पास भी दिखता है, इसलिए मैंने आपको अभी बताया नहीं है। एक ही दिन में आपको ये पूरा site link extension, site link URL option समझा दूंगा, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.